हेलो फ्रेंड्स, मैं अनुराग और आशा करता हूँ आप भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे पेन ड्राइव को bootable बनाने के लिए उसके लिए एक सॉफ्टवेयर होता है power iso. ये आपने ज़रूर सुना होगा और शायद यूज़ भी किया होगा, लेकिन ये सॉफ्टवेयर काफ़ी पुराना है और काफ़ी वाइडली यूज्ड हुआ है पहले। अभी इन दिनों कुछ ये बीच में काफ़ी अपडेट होकर फिर दोबारा से इसका न्यू वर्जन आ गया है। तो इसको हम देखते हैं कि इस तरह से हम इसको पेन ड्राइव इससे bootable बना सकते हैं। तो ये मैंने इंस्टॉल कर दिया ट्रायल वर्जन और मैं इसको कंटिन्यू कर देता हूँ। दोस्तों, इसमें जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें आप वैरायटी ऑफ टास्क इसमें जो परफॉर्म कर सकते हैं। इसमें जैसे देखिए ये है image write to USB disk. इसमें क्या आप, अगर आपके पास कोई पार्टीशन आपने किसी हार्ड ड्राइव का लिया हुआ है, जैसे आपने डी ड्राइव का अपना पार्टीशन लिया हुआ है, बैकअप लिया हुआ पार्टीशन का, तो आप उसमें डायरेक्ट इसमें यहाँ पे इसको उस पार्टीशन इमेज को ओके करके नेक्स्ट करेंगे तो वो पार्टीशन जो है आपके USB ड्राइव पर भी इंस्टॉल हो जाएगा। मतलब आपने बैकअप आप अपने पेन ड्राइव को पेन ड्राइव पर भी इंस्टॉल कर सकते हैं अपने बैकअप को। सी ड्राइव का, जैसे आपने विंडोज़ इंस्टॉल की हुई है, सपोज़ कीजिए आपने ये सपोज़ विंडोज़ आपने इंस्टॉल की हुई है और आपकी पेन ड्राइव इतनी बड़ी है, आप इसका बैकअप लेके एक इमेज फाइल क्रिएट कर लीजिए और यहाँ से आप इस पर इसको ब्राउज करके यहाँ पे नेक्स्ट करके पास कर देंगे तो ये जो सेम विंडोज़ सी ड्राइव है जो वो आपकी पेन ड्राइव पर भी इंस्टॉल हो जाएगा। इसी तरह से आप अपनी यूएस कॉपी जो इसकी जो USB ड्राइव होता है, जैसे ये इसमें आप डिटेक्ट करेगा ये ऑटोमेटिकली आपके पास पेन ड्राइव है तो ये इमेज फाइल इस पर भी क्रिएट कर सकता है। ऐसे भी आप कर सकते हैं इसमें। अगर आपके पास सपोज कीजिए आपके पास कोई USB ड्राइव है और उसमें आपने कोई bootable pendrive बनाई हुई है और आपकी आईएसओ नहीं मिल रही है, तो आप उस bootable pendrive से भी आईएसओ क्रिएट कर सकते हैं इसमें। इसी तरह से आप जो विंडोज़ है आपकी जो उस पर आप यहाँ से आप इसको source image select image file कर दीजिए और यहाँ पे क्लिक करके ओके कर देंगे इसमें, तो आप इसमें अपनी पेन ड्राइव पर भी विंडोज़ इंस्टॉल कर सकते हैं। मतलब जिसमें आप जैसे हम ब्राउज करते हैं, जैसे पूरा एनवायरनमेंट लाइव होता है, वो उसी तरह से आप लाइव पेन ड्राइव भी आप इस पे पेन ड्राइव पे विंडोज़ इंस्टॉल कर सकते हैं ताकि आप उसको यूज़ कर पाएँ किसी भी कंप्यूटर पे। इसी तरह से आप इसमें कन्वर्ट भी कर सकते हैं किसी, अगर आपके पास समटाइम्स ऐसा होता है कि जैसे आपके पास कोई इमेज फाइल है, आईएसओ है उसका एक्सटेंशन, आप उसको कन्वर्ट करना चाहते हैं किसी दूसरे फॉर्मेट में, तो आप उसको यहाँ से फॉर्मेट कन्वर्ट भी कर सकते हैं। आउटपुट फॉर्मेट सेव कर देंगे जिप या सेवन जेड या डी ए। अगर आप इसको कंप्रेस करना चाहते हैं इस फाइल को, तो आप इसको सेवन जिप या जिप में भी कन्वर्ट करके ओके करेंगे तो वो उस आईएसओ फाइल को कंप्रेस करके या अलग फॉर्मेट करके भी आपको दे देगा। तो इस तरह की इसमें काफ़ी वैरायटी ऑफ फीचर्स हैं, काफ़ी अच्छे फीचर्स हैं इसमें, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं।
तो चलिए दोस्तों चलते हैं, अब हम देखते हैं कि पेन ड्राइव हम किस तरह से bootable बना सकते हैं। तो इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैं पेन ड्राइव इसमें मैं इंसर्ट कर देता हूँ सिस्टम के लिए, और ये पेन ड्राइव इसमें सोलह जी बी की एक इंसर्ट हो गई है। और इसके बाद क्या करते हैं हम दोस्तों, इसको चलाने के लिए आपको राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर यूज़ करना होगा। इसको ऑन कर देंगे इसको और कॉन्टिन्यूस ट्रायल कर देंगे। इसके बाद दोस्तों हमें इसमें USB जो इसका आइकन शो कर रहा है ऊपर, USB में create bootable USB drive click करेंगे। यहाँ से हम अपनी इमेज फाइल सर्च कर लेंगे इसमें Windows 10 की, Windows 10, और डेस्टिनेशन हमारी USB ड्राइव ये हो ही गई है और इसको हम स्टार्ट कर देंगे। ये फॉर्मेट हो जाएगी, ओके। और दोस्तों इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा बनने में, तो हम इसको चलने देते हैं। इसके बाद हम एक इस सॉफ्टवेयर के बारे में ही काफ़ी डिस्कस करेंगे आज। दोस्तों इसमें जो ये पेन, ये जो power ISO सॉफ्टवेयर होता है, ये बेसिकली शुरू में उसके लिए यूज़ होता था सीडी बनाने के लिए। वी, वी ये जो हमारे पास वीसीडी प्लेयर होते थे उसमें सीडी वगैरह बनाने के लिए, क्रिएट करने के लिए ये, ये यूज़ होता था पहले। और इसके अलावा इसमें आप आ, कुछ फाइल्स को भी आप ऐड करके उनको आईएसओ में क्रिएट कर सकते हैं। किसी आईएसओ फाइल को हम इसके थ्रू एक्सट्रैक्ट भी कर सकते हैं और फाइल को कॉपी भी कर सकते हैं, इसमें बर्न भी कर सकते हैं आप वी सी डी वगैरह जैसे हम क्रिएट करते थे सीडीज़ वगैरह, सीडी बर्न वगैरह भी कर सकते हैं आप, इसमें कन्वर्ट भी कर सकते हैं। और इसमें एक आईएसओ जो अपने पास होती है उनमें हम इनको माउंट भी कर सकते हैं। तो माउंट होने के बाद उसमें जैसे पेन ड्राइव शो कर रहा है ऐसे इसी तरह से माउंट होने के बाद यहाँ पे इसका आइकन आ जाता है और वो सीडी के तौर पे आईएसओ आपको दिखाता है कि आप सीडी को सीडी ऊपर इस पर क्लिक करेंगे तो वो एज अ सीडी रोम यहाँ शो करेगा और उसको आप डबल क्लिक करके ओपन भी कर पाएंगे। मतलब एक तरह से वर्चुअल सीडी रोम क्रिएट हो जाता है यहाँ पे, जिसमें कि आप उस आईएसओ को ब्राउज कर सकते हैं। तो बाकी इसको कंप्लीट होने देते हैं, मैं फिर इसके बाद एक दो चीज़ें और हैं वो भी डिस्कस करेंगे। काफ़ी अच्छी है इस सॉफ्टवेयर के बारे में, आपको ज़रूर यूज़ करना चाहिए ये सॉफ्टवेयर ये। तो मैं तब तक वीडियो को पॉज करता हूँ, एक बार कंप्लीट हो जाता है तो फिर हम कंटिन्यू करते हैं इसको।
दोस्तों सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जिस तरह से आपने मेरे चैनल को सपोर्ट किया और वीडियोस को लाइक किया, शेयर किया, कमेंट किया, तो प्लीज़ सपोर्ट जारी रखें अपना और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आगे कुछ और भी वीडियोस आने वाली हैं अलग-अलग स्ट्रीम्स में, तो अभी एआई में और कुछ हैकिंग्स वगैरह में भी मैं भी वीडियोस वगैरह बनानी शुरू करूँगा कुछ दिन में। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शेयर, कमेंट एंड लाइक ज़रूर करें। दोस्तों जैसा आप देख सकते हैं कि पेन ड्राइव अपनी क्रिएट हो गई है Windows 10 के लिए, bootable क्रिएट हो गई है। तो मैं इसको ओके कर देता हूँ और इसको मैं एक बार बंद कर देता हूँ और एक बार पेन ड्राइव दोबारा से इंसर्ट करके देखते हैं हम। ये मैंने दोबारा इंसर्ट कर दिया पेन ड्राइव और ये जैसा कि आप देख सकते हैं, देखिए कंप्लीट हो गई है सक्सेसफुली। दोस्तों इसके अलावा जैसा कि आप देख सकते हैं इस, इस प्रोग्राम में power iso में आप काफ़ी सारे टास्क परफॉर्म कर सकते हैं। तो चलिए इसको भी डिस्कस एक बार कर लेते हैं हम। अ, दोस्तों जब ये प्रोग्राम power iso जब फर्स्ट टाइम आया था तो उस टाइम ये बेसिकली वीसीडी प्लेयर के लिए यूज़ होता था, वीसीडी क्रिएट करने के लिए, ताकि वो आप वीसीडी प्लेयर में इसको वीडियोस वगैरह प्ले कर सकें। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें वीसीडी प्लेयर कर सकते यूज़ बना सकते हैं आप, डीवीडी प्लेयर भी बना, फाइल वीसी डीवीडी भी बना सकते हैं, वीडियो डीवीडी। और इसके अलावा आप इसमें रीराइटेबल सीडी आप यूज़ कर सकते हैं, रीराइट कर सकते हैं, इरेज कर सकते हैं, सीडी बर्न कर सकते हैं, वर्चुअल ड्राइव आप क्रिएट कर सकते हैं, जिसमें कि आपके आ, किसी भी आप आईएसओ को माउंट करेंगे तो आपके पास ड्राइव के साथ ही एक और ड्राइव, वर्चुअल ड्राइव माउंट हो जाता है, सीडी की, की तर, तरह आपको दिखाई देता है यहाँ पे, और वो आप उसको यूज़ कर सकते हैं, उसको माउंट और अनमाउंट कभी भी आप कर सकते हैं। कोई ड्राइव आप माउंट करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, कन्वर्ट करना चाहें किसी आईएसओ फाइल को वो कर सकते हैं आप। और इसके अलावा इसमें आप एक और फीचर्स है, जैसे ये आप इसमें देखेंगे कि जो इमेज फाइल होती है वो डॉट I S O आप देखते हैं ना, तो इसमें इसके अलावा डॉट डी ए ए भी फाइल होती है, रार भी होती है, जिप सेवन एट टार फाइलें, ये सभी आपने यूज़ ज़रूर की होंगी। इसके अलावा इसमें I M G file भी होती है, आप जिन पे इन पे टिक मार्क लगा के ओके कर देंगे वो सारी आप इसमें इंपोर्ट कर सकते हो और इनमें ओपन भी कर सकते हैं। समटाइम्स ऐसी फाइलें आ जाती हैं जो आपको समझ में नहीं आता कि किसमें ओपन करनी चाहिए। power iso इस उसमें बहुत अच्छा है कि इसमें बहुत सारी वैरायटी ऑफ फाइल्स आप ओपन कर सकते हैं। तो आप इस तरह से कर सकते हैं, इसमें कन्वर्ट भी कर सकते हैं, कंप्रेस भी कर सकते हैं फाइलों को। ऑडियो फाइल भी आप क्रिएट कर सकते हैं, एम पी थ्री जो आपके डीवीडी प्लेयर में या गाड़ी के जो स्टीरियो होता था उसमें भी चलती थी, तो ये इस तरह से भी आप क्रिएट कर सकते हैं इसमें। तो ये काफ़ी अच्छा सॉफ्टवेयर है और काफ़ी अपडेट हुआ है इसमें पिछले कुछ टाइम के अंदर ही। तो इस तरह से आप कर सकते हैं दोस्तों। और आप दोस्तों इसके अलावा चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कमेंट एंड लाइक करें। और चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।